दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं गूगल की सर्च हिस्ट्री को डिलीट कैसे करते हैं परमानेंटली। आप एक क्लिक में ऑल टाइम की गूगल की सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपकी होम स्क्रीन पर इस तरह से गूगल का सर्च बार है, इस पर आप क्लिक करेंगे, अगर यहाँ से आपने जो भी सर्च किया है वो सर्च हिस्ट्री दिखाई दे रही है, इसे डिलीट करना है तो इसे आप यहाँ से सिंगल सिंगल भी डिलीट कर सकते हैं। जो भी हिस्ट्री आपको डिलीट करना है उस पर लॉन्ग प्रेस करना है, इस तरह से एक पॉपअप आएगा, यहाँ पर आपको डिलीट बटन मिलेगा, तो सिंगल सर्च हिस्ट्री आपकी डिलीट हो जाएगी। लेकिन अगर आपको ऑल टाइम की करना है तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज हिस्ट्री, इस पर आपको क्लिक करना है तो इस तरह से पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। लेकिन अगर आपको इस तरह से सेटिंग नहीं मिल रही है तो एक दूसरा तरीका मैं आपको बता देता हूं। आपके मोबाइल में एक ऐप होगा गूगल का, आप देख सकते हैं गूगल का ऐप सभी एंड्रॉइड फोन में होता है, इसे आपको ओपन करना है। तो यहां पर आपको ऊपर में गूगल अकाउंट की प्रोफाइल दिखाई देगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपका गूगल अकाउंट आपको दिखाई देगा। अगर आपने एक से ज्यादा गूगल अकाउंट लॉगिन कर रखे हैं अपने फोन में तो आपको ये वाले एरो पर क्लिक करना है, तो सभी गूगल अकाउंट आपको दिखाई देंगे। किस गूगल अकाउंट की हिस्ट्री आपको डिलीट करना है उसे आपको यहां पर सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद यहां पर अगर आप लोगो पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर एक ऑप्शन मिलेगा सर्च हिस्ट्री, इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ टाइम पेज लोड होगा और इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आपने जो भी सर्च किया हुआ है आपकी सर्च हिस्ट्री दिखाई देगी। अब यहां पर आपको डिलीट बटन मिलेगा, डिलीट बटन पर आपको क्लिक करना है तो आपको यहां पर चार ऑप्शन मिलेंगे। पहला है डिलीट टुडे, यानी कि आज की डेट में जो भी आपने सर्च किया है उसे आपको डिलीट करना है तो आपको डिलीट टुडे पर क्लिक करना है। इसके बाद है डिलीट कस्टम रेंज, यानी कि मान लीजिए आप एक तारीख से लेकर दस तारीख तक की सर्च हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो यहां पर आप डेट को सिलेक्ट करके ऐसा कर सकते हैं। इसके बाद आपको तीन नंबर पर सेटिंग मिलती है डिलीट ऑल टाइम, यहां से आप ऑल टाइम की सर्च हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में। और आखिरी वाली सेटिंग की मदद से दोस्तों यहां पर ऑटो डिलीट की सेटिंग को आप सेट कर सकते हैं, यानी कि कितने दिन के बाद ऑटोमेटिकली गूगल की सर्च हिस्ट्री डिलीट होना चाहिए। तो फिलहाल यहां पर हम डिलीट करने वाले हैं ऑल टाइम की, तो यहां पर डिलीट ऑल टाइम पर क्लिक करना है। इस तरह से पेज लोड होगा, आपके सामने पेज आ जाएगा। अब यहां पर आपको डिलीट बटन मिलेगा, डिलीट बटन पर आपको क्लिक करना है तो आपकी सारी गूगल की सर्च हिस्ट्री डिलीट हो जाएगी सिर्फ एक क्लिक में। जैसे कि यहां पर आप देख सकते हैं नो एक्टिविटी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।